असलाम अलेकम दोस्तों वेलकाम अन वकार गिरकर शो तो भारती मीडिया ने वाइचेंपियस टॉफी दो अदर पचीस का जो शेडूल है वो तब्दील कर दिया है और जो वेन्योज हैं वो तब्दील कर दिया है और स्पेशली वो एक रियल घमड है वो क्या है असल बड़ी वज़ा वो ही है कि सब कुछ हम क्लियर करने वाज़े इस वीडियो के अंदर जनाब भारती मीडिया ने एक कुछल कूद का जो इस वका सिस्टम शुरू कर दिया है वो हर बंदे की समय से बालत आ रहे है जब से यह क्लियर हुआ है कि जैशाह ने आई सीसी की चैर्मेन बनन के लिए जैशाह को लगा दो अस्ट्रेलिया और इंगलेंड ने कंफरम कर दिया है तो अब भारती मीडिया उसने यह मतलब टोपी ड्रामा या वह वेला मचाना शुरू कर दिया है कि जो जैशाह अगर चेर्मन बनते हैं तो पाकिस्तान से चैंपिनस ट्रॉफी उठार के बाहर फैंक दी जाएगी किसी और कंड्डिंन होघी यह और वो होगा सारी पाफर जैशाह यहां के पास तो मैं यहां पबात ऐसी क्लियर करने जारहो जो ऐखिकत अबनी बात है वह यह है कि भारत okay भारती टीम एक अलग चीज आयसी के चेहर्मेंन एक अलग चीज यह अगर ICC के चेर्मेन किसी ऐसी टीम को जिसमें पाकिसान अगर होस्ट है अगर पाकिस्तान से चेंपेस्ट्रॉफी ठाक बार फैंक सकता है चेंपेस्ट्रॉफी बार करवा सकता है उसके इफ्तियार में यह है लेकिन वो यह चाह कर भी नहीं कर सकता पाकिस्तान को राइस पहले से मि दामाद को वो देखें ना कि जनाब ये की चैंपियस टॉफी को पायर उठा के फैंक दें भारती मीडिया ने जनाब ये कहा है कि जो चैंपियस टॉफी की शडूल है वो चेंज होने वाला है और जो चैंपियस टॉफी है वो जनाब किसी और कंट्री में होने वाली है ऐसा तो बिल्कुल पॉसिबल है ही नहीं ना यह तो पॉसिबल नहीं होने लगा है अब जो उन्हें एक स्टांस रखाया या एक जो बात है जैशा ऐसा क्यों नहीं कर सकते हैं अस्ट्रेलिया, इंग्लेंड, साउथ अफरीका, बंग्लादेश, अफगारिस्तान, नियुजीन यह जो छे नेशन है, क्या यह चाहेंगे कि अगर मिसाल की तोर पर पाकिस्तान का अगर भारत के अंदर होता है तो वो कहाएगा जी मैं इंडिया के अंदर टुर्नमेंट नहीं होने दूंगा और मैं किसी और कंट्री में भैंक दूंगा, ऐसा तो नहीं होने वाले, इस तर स्टनान यह स्कता है कि कौई चैर्म है जीनाब किसी कंट्री से बिलावजा तरूर्नमेंट चीम के बाहर करवाद, ऐसा हो यह नहीं सकत है तुछनाब तो ये जनाब रियालिटी है चेंपेस टॉफी को कोई भी कहीं भी नहीं धकेल सकता है ये एक रियालिटी एफेक्ट है अपडेट से चलेगे तो लाइक और सब्सक्राइब विरूर कर देना